नमस्कार साथियों। साथियों, इस समय आप अपनी स्क्रीन पर DPI द्वारा जारी एक काफी महत्वपूर्ण पत्र देख रहे हैं, जो कि अतिथि शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया के संबंध में 8 अगस्त 2024 को संभागीय संयुक्त संचालक जबलपुर के लिए जारी हुआ है। इसका विषय यदि आप देखेंगे, शैक्षिक सत्र तेईस चौबीस में कार्यरत अतिथि शिक्षकों की ऑनलाइन ज्वाइनिंग से संबंधित। आप सभी को मालूम ही है, शैक्षिक सत्र तेईस चौबीस में हजारों अतिथि शिक्षक साथी ऐसे हैं जिनकी जीएफएमएस पोर्टल पर ज्वाइनिंग नहीं हो पाई है। उसी को लेकर यह महत्वपूर्ण पत्र यहाँ पर जारी हुआ है। उपरोक्त विषय अंतर्गत शैक्षिक सत्र तेईस चौबीस में विद्यालयों में नियम अनुसार आमंत्रित अतिथि शिक्षक जिनकी किसी कारणवश जीएफएमएस पोर्टल पर ज्वाइनिंग दर्ज नहीं हो सकी थी, ऐसे अतिथि शिक्षकों की जानकारी संदर्भित पत्र द्वारा चाही गई थी। यानी कि पत्र के माध्यम से DPI ने अतिथि शिक्षकों की जानकारी मांगी थी और ऐसे अतिथि शिक्षक जिनकी ऑनलाइन पोर्टल पर जानकारी दर्ज नहीं हो पाई थी। जिले से प्राप्त प्रस्ताव में से पात्र अतिथि शिक्षकों की ज्वाइनिंग पोर्टल पर दर्ज की जा चुकी है, किंतु सूची में ऐसे प्रकरण भी प्राप्त हुए हैं जिनकी जानकारी त्रुटिपूर्ण होने के कारण पोर्टल पर ज्वाइनिंग नहीं हो सकी है। ऐसे प्रकरणों की सूची संलग्न एक अनुसार है। जिले से प्राप्त प्रकरणों में ऐसे प्रकरण भी प्राप्त हुए हैं जहां शैक्षिक सत्र तेईस चौबीस में विद्यालय में बिना रिक्त पद के अतिथि शिक्षकों को रखा गया है। इसमें सूची संलग्न दो अनुसार है। अतः प्रकरणों में आवश्यक जांच कर वस्तु वस्तु स्थिति का प्रतिवेदन 14 अगस्त 2024 तक ईमेल आईडी इसमें दी हुई है पर भेजना सुनिश्चित करें। अगर देखें तो DPI ने काफी महत्वपूर्ण पत्र संभागीय संयुक्त संचालक जबलपुर के लिए जारी किया है। ये उन अतिथि शिक्षकों के लिए राहत है जिनकी ज्वाइनिंग जीएफएमएस पोर्टल पर अभी तक नहीं हुई है और उन्होंने विगत शैक्षिक सत्र में कार्य किया है। साथ ही साथ इसके साथ में ऐसे अतिथि शिक्षकों की सूची संलग्न है जिनकी ज्वाइनिंग पोर्टल पर नहीं हुई है जबलपुर संभाग की, और ऐसे अतिथि शिक्षकों की भी सूची है जिनकी नियुक्ति ऐसे विद्यालय पर थी जिस विद्यालय पर पद रिक्त नहीं था। तो अब वहां पर जो भी वस्तुतः स्थिति होगी उसका स्पष्टीकरण ईमेल के माध्यम से 14 अगस्त तक संबंधित संयुक्त संचालक को DPI को प्रेषित करना होगा। हालांकि न केवल जबलपुर संभाग बल्कि मध्य प्रदेश के सभी संभागों में अतिथि शिक्षकों के साथ ऐसी स्थिति निर्मित है जिन्होंने विगत शैक्षिक सत्र में कार्य किया है लेकिन उनकी ज्वाइनिंग जीएफएमएस पोर्टल पर दर्ज नहीं हो पाई है। तो यहाँ पर जो विभागीय अधिकारी हैं और जो पत्र जैसा कि संचालक के के द्विवेदी जी के हस्ताक्षर से जारी हुआ है, उनके मामले में, उनके संज्ञान में ये मामला जरूर आना चाहिए ताकि प्रदेश भर के जो अतिथि शिक्षक साथी हैं उनकी ये बड़ी समस्या दूर हो सके। साथ ही ये था आज का महत्वपूर्ण अपडेट जो कि अतिथि शिक्षकों को लेकर था। मिलेंगे जल्दी नए अपडेट एवं नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत मित्रों।